हेलो फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में हम लोग SANDHIGAT NETRA ROG की ट्रिक जानने वाले हैं। टोटल सुश्रुत अकॉर्डिंग नाइन बताए हैं उसके टाइप्स और वाग्भट ने भी नाइन बताए हैं। बस आपको याद रखना है कि वाग्भट ने जो है पित्तस्राव जो बताया है सुश्रुत ने, वहाँ पे जलस्राव ऐसे बोला है, ठीक है। तो चलिए फिर ट्रिक को स्टार्ट करते हैं। आपको इमेजिन करना है फ्रेंड, आपकी कोई संधि है, जॉइंट है, वहाँ पे पस हो गया, पस मतलब पुयस्राव हो गया, ठीक है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा पुए हो गया, पुए होगा तो क्या होगा, अगर बहुत ज़्यादा पुई हो गया तो वहाँ से स्राव निकलेगा। तो आपको याद रखना है वहाँ से कौन सा कौन सा स्राव निकला है। एक तो कफ का स्राव निकला है, रक्त का निकला है, पित्त का, और ऑब्वियसली अगर पस हो गया तो पस वाला भी स्राव निकलेगा। मतलब आपको याद रखना है पुए हो गया वहाँ पे संधि पे, वहाँ से पुयालस याद रखना है। उसके बाद स्राव से आपको याद रखना है श्लेष्म स्राव, रक्त स्राव, पित्त स्राव और पुय स्राव, ठीक है। चार स्राव आपको याद रखने हैं। उसके बाद आपने क्या किया, वहाँ पे जो संधि है वहाँ पे उपनाह, जैसे अपन पोटली बांधते हैं वैसे वहाँ पे उपनाह बांध दिया। अगर उपनाह बांधते हैं अपन तो वहाँ पे क्या होगा, अलर्जी होगी, मतलब एलर्जी जैसे होती है, तो आपको याद रखना है उससे एलर्जी। तो एलर्जी से आपको क्या याद रखना है, एलर्जी। जैसे जो डे आफ्टर टुमारो रहता है तो मराठी में उसको परवा बोलते हैं, ठीक है, परवा। तो आपको परवा से परवनी याद रखना है, मतलब एलर्जी कब हुई, जब आपने उपनाह बांधा उसके परवा, परवा मतलब डे आफ्टर टुमारो जो रहता है उसको मराठी में बोलते हैं परवा, तो उससे आपको परवनी याद रखना है। और एलर्जी अगर होती है तो कुछ तो वहाँ पे साइड इफेक्ट रहता है, तो आपको याद रखना है वहाँ पे क्या हो गया, कृमि हो गई, तो उससे आपको याद रखना है कृमि ग्रंथि। तो बहुत ज़्यादा इजी ट्रिक है। इसमें आपको क्या याद रखना है, SANDHIGAT NETRA ROG जो है उसमें सबसे पहले पुई हो गया, वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद वहाँ से कुछ स्राव निकलेंगे, तो स्राव के लिए याद रखना है आपको श्लेष्म स्राव, रक्त स्राव, पित्त और पुय, मतलब चार स्राव वहाँ से हुए हैं। उसके बाद आपने वहाँ पे क्या किया, उपनाह, पोटली जो रहती है उसको बांध दिया, ठीक है। तो जैसे ही उपनाह बांध दिया, वो गरम गरम रहता है, तो उपनाह जैसे बांध दिया अपन ने, उसके बाद वहाँ पे क्या हो गई, एलर्जी हो गई। एलर्जी से आपको अलर्जी याद रखना है। उसके बाद आपने ये कब, मतलब उसके बाद क्या हुआ, एलर्जी कब हुई, परवा, मतलब परवनी याद रखना है। और जैसे ही एलर्जी हुई तो वहाँ पे कुछ साइड इफेक्ट रहता है, तो उसको आपको कृमि ग्रंथि याद रखना है, मतलब वहाँ पे कृमि की उत्पत्ति हुई। बस वाग्भट के अकॉर्डिंग आपको बस इतना याद रखना है, जहाँ जहाँ उन्होंने पित्त स्राव बोला है बस वहाँ पे आपको जल स्राव याद रखना है, मतलब पित्त का स्राव नहीं निकल रहा है, जल ही वहां से निकल रहा है, जल स्राव। ये बस वाग्भट ने बताया है, बाकी के जो सेम है, बाकी जितने टाइप्स है वो सारे सेम है सुश्रुत के अकॉर्डिंग और वाग्भट के। बस जो पित्त स्राव है वहां पे क्या याद रखना है, जल स्राव। Thank you.